तो दोस्तों आज हम बात करते हैं एक सबसे इम्पोर्टेंट चैप्टर की, जो मनोविज्ञान में या हम बोले तो बाल विकास में पूछा जाता है। बहुत इम्पोर्टेंट चैप्टर ये होता है, जो है थार्नडाइक। थार्नडाइक से ये मान के चलिए आप बहुत अच्छे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और मैक्सिमम क्वेश्चन जो है वो थार्नडाइक से आते हैं। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ऐसे ही वीडियोस पाने के लिए। और अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। तो हम स्टार्ट करते हैं थार्नडाइक को। थार्नडाइक एक अमेरिकी मनोवैज्ञानिक थे, सबसे पहला पॉइंट। और अपने आप नोट्स भी आप मेंटेन करते रहिए, नोट्स को भी बनाते रहिए, क्योंकि खुद के नोट्स बहुत अच्छे होते हैं। तो अमेरिकी मनोवैज्ञानिक थे कौन? थार्नडाइक। थार्नडाइक एक पशु मनोवैज्ञानिक थे और थार्नडाइक जो है प्रथम शैक्षिक मनोवैज्ञानिक भी थे। क्वेश्चन आता है थार्नडाइक कहाँ से थे? तो अमेरिका से थे। ओके, आगे चलते हैं हम थार्नडाइक पे। हम बहुत ही कम समय में थार्नडाइक को ख़त्म कर देंगे। आप ये मान के चलिए कि थार्नडाइक के से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आएंगे आप पे बन जाएंगे। तो थार्नडाइक ने अपनी पुस्तक शिक्षा मनोविज्ञान में सीखने के सिद्धांत को प्रतिपादित किया है। यानी थार्नडाइक की पुस्तक बहुत इंपॉर्टेंट है। थार्नडाइक की जो पुस्तक थी उसका ना, जो नाम था वो क्या था? शिक्षा मनोविज्ञान। ये थार्नडाइक की पुस्तक थी। आगे हम देखते हैं जिसे हम थार्नडाइक थ्योरी ऑफ लर्निंग के नाम से भी जानते हैं। यानी थार्नडाइक की जो पुस्तक है उसको हम थार्नडाइक थ्योरी ऑफ लर्निंग के नाम से भी जानते हैं। आगे चलते हैं, अब देखते हैं मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ जो थार्नडाइक के अन्य सिद्धांत के नाम से जान, अन्य सिद्धांत के नाम है। पहला होता है प्रयत्न एवं भूल का सिद्धांत, बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत ही मैक्सिमम क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और दूसरा होता है प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत। फिर होता है उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत। उद्दीपन अनुक्रिया यानी उद्दीपन होता है एस यानी स्टिमुलस, और उसके बाद होता है अनुक्रिया यानी कि आर यानी कि रिस्पॉन्स। यानी ये सिद्धांत होता है एस आर सिद्धांत, यानी स्टिमुलस और रिस्पॉन्स, ये होता है उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत। किसने दिया था? थार्नडाइक ने। ठीक है, पूछा जाता है एस आर थ्योरी के जनक कौन है, तो एस आर थ्योरी के जनक जो है वो है कौन? थार्नडाइक। ओके, तो ये उसके बाद हम देखते हैं तो दूसरा होता है संयोजनवाद का सिद्धांत और होता है संबंधवाद का सिद्धांत। ये सब सिद्धांत जो हैं वो थार्नडाइक के हैं, यानी सिद्धांत कोई भी हो आपका आंसर नहीं बदलेगा और वो रहेगा थार्नडाइक। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत, जिसको हम एस आर सिद्धांत भी कहते हैं, स्टिमुलस और रिस्पॉन्स। आगे चलते हैं तो आगे क्वेश्चन पूछा जाता है थार्नडाइक के नियम। तो थार्नडाइक के नियम से क्वेश्चन आता है, थार्नडाइक ने कितने नियम दिए थे? तो थार्नडाइक ने नियम दिए थे दो। उन दो नियमों में पहला नियम दिया था मुख्य नियम और दूसरा नियम दिया था गौण नियम। यानी थार्नडाइक का अगर क्वेश्चन आए कि थार्नडाइक ने कितने नियम दिए थे, तो थार्नडाइक ने नियम दिए थे दो, एक मुख्य नियम और एक गौण नियम। अब अगर हम बात कर लेते हैं मुख्य नियम, तो मुख्य नियम में थे तीन नियम और गौण नियम में थे पांच नियम। ठीक है, दोनों चीज़ें अलग हैं। थार्नडाइक ने नियम दिए थे दो, ठीक है, उन दो नियम में पहला था मुख्य नियम, दूसरा था गौण नियम। मुख्य नियम में थे तीन नियम और गौण नियम में थे पांच नियम। तो पहले हम देख लेते हैं मुख्य नियम को। मुख्य नियम में तीन नियम कौन-कौन से थे जो इम्पोर्टेंट पूछे जाते हैं। पहला था अभ्यास का नियम, दूस-, दूसरा था तत्परता का नियम और तीसरा था प्रभाव या परिणाम का नियम। तो ज़्यादातर यानी अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो मैक्सिमम क्वेश्चन आते हैं इस अभ्यास का नियम, तत्परता का नियम, प्रभाव का नियम। मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये तीनों थार्नडाइक के नियम में, एक अभ्यास का नियम, तत्परता का नियम और प्रभाव का नियम। तो ये थार्नडाइक के तीनों नियम हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, हम आगे देखते हैं तो दूसरा होता है गौण नियम। यानी गौण नियम में कितने नियम थे? पांच नियम थे। पहला था बहुप्रतिक्रिया, मनोवृत्ति, सहचर्य, आत्मीकरण और आंशिक प्रक्रिया। यानी अगर हम देखें तो क्रम ये रहे बहुप्रतिक्रिया, मनोवृत्ति, आंशिक क्रिया, आत्मीकरण और सहचर्य नियम। तो इनमें हमें इन पांचों के अगर आप नाम याद ना भी रखें तो चलेगा, लेकिन नंबर आपको ज़रूर याद रखना है कि गौण नियम में पांच नियम थे। लेकिन उससे इम्पोर्टेंट है ये, ये ज़रूर पूछा जाता है कि थार्नडाइक के जो मुख्य नियम थे, मुख्य नियम में तीन नियम थे और तीन नियम ये तीनों थे, अभ्यास का नियम, तत्परता का नियम और प्रभाव का नियम। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये, तो बस कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। सिंपल सी बात ये है कि थार्नडाइक ने नियम दिए थे दो, एक दिया था मुख्य नियम, एक दिया था गौण नियम। गौण नियम में थे तीन नियम और गौण, मुख्य नियम में थे तीन नियम, गौण नियम में थे पांच नियम, ठीक है। तो ये इम्पोर्टेंट चैप्टर था, आपको सभी को पता है थार्नडाइक से बहुत क्वेश्चन आते हैं, आपका मैक्सिमम पोर्शन इससे कंप्लीट हो गया होगा। तो अगर वीडियो को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक आप बिल्कुल भी करना ना भूलें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दें। बहुत ही कम समय में आप देख सकते हैं, पाँच मिनट से भी कम समय में इस वीडियो को ख़त्म किया गया है। तो आप ज़रूर वीडियो को देखें पूरा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो। और इसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, यानी एक एक मिनट से भी कम टाइम में हर चीज़ को अच्छे से समझाया गया है, यानी SHORTS में। तो आप प्लेलिस्ट को जाके एक बार ज़रूर चेक करें और SHORTS को ज़रूर देखें। आपको लिंक भी इस के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप उस SHORTS को ज़रूर देखें, एक एक मिनट से भी कम की वीडियो। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।